हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं SHAINA PARMAR और ये सीरीज़ चल रही है IMPORTANT QUESTION की। तो लास्ट टू वीडियोस में मैंने सेमेस्टर टू और सेमेस्टर फोर के लिए IMPORTANT QUESTION बताएं। तो अभी है सेमेस्टर सिक्स। वर्ल्ड हिस्ट्री मेरी हमेशा ही फेवरेट रही है, बहुत ही कुछ सीखने को मिलता है वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ के। तो सेमेस्टर फाइव में भी आपने वर्ल्ड हिस्ट्री ही पढ़ी और अब आप सीनियर मोस्ट क्लास हैं, आउटगोइंग क्लास है, ग्रेजुएट होने वाले हो, तो ये लास्ट सेमेस्टर में भी वर्ल्ड हिस्ट्री ही पढ़ रहे हो और बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो PAPER PATTERN तो मुझे लगता है कि PAPER PATTERN तो आप सबके लिए क्लियर है, कुछ भी नया नहीं है। वही पहला क्वेश्चन है, उसमें से नौ करने हैं, दूसरे तीसरे में से एक करना है, है ना, दूसरे तीसरा इनमें से एक करना है, तो चार यूनिट होंगे, हर एक में से एक एक क्वेश्चन करना है। टोटल आपको फाइव क्वेश्चन करने हैं। फाइव क्वेश्चंस में को एटीन के साथ हमने मल्टीप्लाई करना है। नाइन्टी मार्क्स का हमारा पेपर है और दस मार्क्स हमारी इंटरनल असेसमेंट है, तो जो प्राइवेट है उनका हंड्रेड मार्क्स का है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है क्वेश्चन लिखना कैसे है। इंट्रोडक्शन से शुरू करें। अब तो सीनियर मोस्ट क्लास हो तो ये आपको पता ही होना चाहिए। फिर एक कोटेशन दे अकॉर्डिंग टू किसी राइटर के बारे में। देखें यहाँ पे बुक्स दी होती हैं नीचे आपके पास, रेफरेंस बुक्स, रीडिंग लिस्ट, तो आप देख सकते हैं वर्ल्ड हिस्ट्री पे किस किस ने काम किया हुआ है, ठीक है। तो अगर आपको इटली का क्वेश्चन कर रहे हैं तो इस राइटर का आप नाम दे सकते हैं, उन्होंने उनकी बुक को पढ़ सकते हैं, ठीक है। यूरोप का बात कर रहे हैं, ठीक है, जैसे कि यूरोप की सारी इसमें बात की हुई है और वर्ल्ड हिस्ट्री के ऊपर कोई बात हो रही है, इकोनॉमी के ऊपर बात हो रही है, तो ये उनके राइटर्स होते हैं। इनके नाम आप अच्छे से याद कर सकते हैं। इनकी कोटेशंस बुक के नीचे दी होती हैं, वहाँ से याद कर सकते हैं। जो आप चैप्टर पढ़ रहे हैं उसके नीचे उन्होंने कोट किया होता है कि किसकी बात कर रहे हैं। अच्छे से पेपर को अटैम्प्ट करेंगे, इंट्रोडक्शन एंड कोटेशंस, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास आता है लास्ट में कंक्लूजन, तो कंक्लूजन लिखना भी बहुत ज़रूरी होता है, तो इससे आपको अच्छे नंबर मिल सकते हैं। तो बात आती है IMPORTANT QUESTION की। वर्ल्ड हिस्ट्री जो कि मुझे बहुत ही इंटरेस्टिंग लगती है, पढ़ने के बाद आसान भी हो जाती है, कुछ नए नाम सीखने को मिलते हैं। तो इसमें से हमारे पास आता है पहला यूनिट। पहले यूनिट में कुछ ख़ास ऐसी चीज़ नहीं है जो हमें मुश्किल लगे, बहुत ही आसान है। पार्टीशन ऑफ अफ्रीका है कि किस तरह से अफ्रीका को जो एक डार्क कंटिनेंट था, कैसे दूसरे देशों ने अपने में बांट लिया और किस तरह से वहाँ पे बस्तीकरण जो है शुरू हो गया। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है। एम्पेरियलिज्म की बात ज़रूर करनी है हमने इसमें, तो ये क्वेश्चन आ सकते हैं इसमें, एम्पेरियलिज्म के बारे में पूछ सकते हैं और इसके कॉजेज़ और इम्पैक्ट पूछ सकते हैं। मुझे लगता है ये चैप्टर अगर आप नहीं करना चाहते तो ये अगला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है।
जो बर्लिन की कॉन्फ्रेंस होती है, कांग्रेस है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कांग्रेस ऑफ बर्लिन 1878 में। और इसके बाद इसकी जो धाराएँ हैं, इसके जो प्रभाव हैं, इसके जो सर्कमस्टांसेस हैं, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो ये चैप्टर आप ज़रूर करें। डिप्लोमेटिक डेवलपमेंट इन यूरोप, इसके बीच में आप त्रिपक्षीय संधि और जो गुट बन रहे हैं इनके बारे में पढ़ेंगे, तो ये दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप अगर अच्छे से पेपर को तैयार करना चाहते हैं तो ये जो चैप्टर कर सकते हैं। तो जिनको ये चैप्टर मुश्किल लगता है वो ये कर ले, लेकिन सेकंड चैप्टर जो है वो ज़रूर करे। इसमें से एक क्वेश्चन ज़रूर आ जाता है, मुझे इतना पता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मत छोड़ें, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा सेकंड यूनिट। सेकंड यूनिट में देखें वर्ल्ड वार तो है ही इम्पोर्टेंट और बहुत आसान है, इसे करना कुछ भी मुश्किल नहीं है, ठीक है। हाँ, मुझे ये लगता है कि आपको पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस थोड़ा मुश्किल लगता होगा क्योंकि उसकी काफ़ी सारी धाराएँ हैं, क्या क्या किया, कब किया, ये सारा कुछ, वर्साइल की जो ट्रीटी है और उसको कैसे पेरिस में जाके उसको कवर किया गया और उसके दूसरों के ऊपर क्या क्या संधियाँ बरती गई हैं। तो है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लेकिन अगर आपको मुश्किल लगता है तो आप रशियन रेवोल्यूशन और वर्ल्ड वार कर लें। लेकिन जो वाकई पढ़ना चाहते हैं तो ये दो चैप्टर वो ज़रूर करें। हालांकि रशियन रेवोल्यूशन में से भी क्वेश्चन आ जाता है, ये एक ही क्वेश्चन है। तो ज़्यादातर हम क्या करते हैं कि बच्चे जिनको लगता है कि आसान, तो वो रशियन रेवोल्यूशन और वर्ल्ड वार कर लेते हैं, तो कोई बात नहीं, ऐसे कर लें, छोड़ दें इस चैप्टर को। मैंने आपको बताया कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो करना चाहता है वो कर ले, अदरवाइज़ चौथा और छठवां जो चैप्टर है वो कर लें, इससे आसानी से आपकी तैयारी हो जाएगी। उसके बाद आता है थर्ड यूनिट। थर्ड यूनिट में देखें तीनों ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है तीनों चैप्टर पर। मैं सबसे पहले नाइन्थ के ऊपर टिक करूँगी, ग्रेट डिप्रेशन वाला, ये वाला आप ज़रूर करें, ठीक है। एक न्यू डील है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मिस मत करें, ठीक है। तो जो ग्रेट डिप्रेशन है, कैसे वो यूएसए में आया, कैसे इन जगह पे फैला और इसके क्या प्रभाव पड़े, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और न्यू डील उससे भी इम्पोर्टेंट, तो ये पूरा चैप्टर ही इम्पोर्टेंट है। मैं ये सजेस्ट करूँगी कि सभी बच्चे इस चैप्टर को ज़रूर करें। जापान और चाइना में से आप एक चूज़ कर सकते हैं। जापान में एक ही क्वेश्चन बनता है, इसके दो बन जाते हैं अलग अलग, दो के भी चार बन जाते हैं। एक नाइनटीन एट नाइनटीन इलेवन की रेवोल्यूशन आ जाती है और नेशनलिज्म के अकॉर्डिंगली, और एक नाइनटीन फोर्टी नाइन का रेवोल्यूशन आ जाता है। तो दो क्वेश्चन बनते हैं बड़े बड़े, उसमें कॉजेज़ भी आएंगे, सिग्निफिकेंस भी आएंगे। तो मैं सजेस्ट करती हूँ एट्थ एंड नाइन्थ चैप्टर को ही आप प्रेफरेंस दें। उसके बाद आता है फोर्थ यूनिट, तो फिर से सजेस्ट करूँगी कि मैप को ही करें, मैप ही सबसे इम्पॉर्टेंट है, सबसे इजी होता है। या ये दो चैप्टर करें या मैप करें। तो मैं इसको आपको बच्चों को ये ही बताना चाहूँगी कि वो मैप ही करें, इसको ना करें, ठीक है। तो मैप में से इम्पॉर्टेंट तो है हमारे पास हिस्टोरिकल प्लेसेस ही, ठीक है? वर्ल्ड वार वन और टू भी आप कर सकते हो, करना चाहते हो। वैसे ये इंपॉर्टेंट है, यही ज़्यादातर आ जाता है। ये रहा हमारे पास मैप, ठीक है? तो हिस्टोरिकल प्लेसेस जो हैं हमारे पास, Geneva, Washington, Tokyo, Versailles, Peking, Beijing, Manchuria, ये सारे वर्ल्ड के मैप में हैं, ठीक है? इसके लिए आपको करना पड़ेगा वर्ल्ड का मैप तैयार, ठीक है? ये हमारे पास वर्ल्ड का मैप है, ठीक है? वर्ल्ड के मैप में आपको आसानी से ये सारे प्लेसेस भरे जा सकते हैं और यूरोप के मैप में आपको भरना पड़ेगा वर्ल्ड वार वन और यूरोप का वर्ल्ड वार टू। तो ये तीनों ही मैप बहुत आसान है, आप चाहें तो मैं इसका वीडियो भी बना सकती हूँ, नथिंग टफ फॉर मी। और आप मेरे हिसाब से ये मैप या ये वाला तैयार कर लें। तो वर्ल्ड वार वन टू में बहुत थोड़े प्लेसेस ही होंगे, ज़्यादा भरने वाले नहीं होंगे, ये ज़रूर कर लें आप। अगर आपने क्वेश्चन तैयार करने हैं तो उसमें वर्ल्ड वार टू का क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन हैं तो मैं नहीं सजेस्ट करूँगी, ये मैं बिल्कुल नहीं सजेस्ट करूँगी, मैं सिर्फ आपको मैप सजेस्ट करूँगी। तो आप अच्छे से अपना एग्ज़ामिनेशन को तैयार कीजिए। मैं फिर से आपसे डिस्कस करती हूँ कि आप वर्ल्ड का मैप लें, उस पर प्रैक्टिस करें, प्लेसेस को भरने की कोशिश करें। अगर आपसे नहीं भरा जा रहा तो मैं वीडियो बना के आपको सिखा दूँगी। यूरोप के मैप में भी आप थोड़ी सी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये सारा यूरोप है, यहाँ पे आप स्पेन को, फ्रांस को, जर्मनी को, इटली को, कैसे आपने रशिया को कैसे शो करना है आप कर सकते हो, बहुत मुश्किल नहीं है, आसान ही है। तो इंग्लैंड को, ठीक है, इजीली भर लोगे आप, कोई मुश्किल नहीं है। वर्ल्ड में भी आपको पता होना चाहिए कितने कंटिनेंट है, ये साउथ अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका है, अफ्रीका है, यहाँ पे एशिया है, यहाँ पे यूरोप है, ये ऑस्ट्रेलिया है, तो इजीली भर सकते हो अगर ये आपको एरियाज़ का पता चल जाएगा, वो मैं सिखा सकती हूँ आपको। तो फिर से बताऊँगी कि आप इसमें से सिर्फ मैप करें, ठीक है, यूनिट फोर में से, थर्ड में से आप ग्रेट डिप्रेशन को ज़रूर करें और इसमें से ये चैप्टर कर लें, इसको छोड़ दें। सेकंड में से आप कर लें एक तो वर्ल्ड वार वन, ठीक है, और रशियन रेवोल्यूशन कर लें। वैसे ये इंपॉर्टेंट है, जो बच्चे ये कर सकते हैं उनको फिर भी प्रेफर करूँगी कि ये चैप्टर करके ये छोड़ दें, लेकिन जिनको मुश्किल लग रहा है वो इस तरह से दो चैप्टर कर लें। और यूनिट वन में से आपको खुद डिसीज़न लेना होगा कि आपको क्या अच्छा लग रहा है। मेरे अकॉर्डिंगली आप सेकंड थर्ड कर लें, जिनको सेकंड मुश्किल लग रहा है वो वन कर लें। तो इस तरह से आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। आ, सबसे इंटरेस्टिंग वर्ल्ड हिस्ट्री है, हालांकि हमें एशियन भी अच्छी लगती है, मेडिवल मॉडर्न भी अच्छी लगती है, पंजाबी अच्छी है, लेकिन इसमें बहुत कुछ नया सीखने को मिलता है। तो वर्ल्ड हिस्ट्री की अच्छे से तैयारी करें। आगे जाके अगर आपने आईएएस वगैरह या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में जाना है तो ये हिस्ट्री बहुत काम आने वाली है, ठीक है। अच्छे से तैयारी करें, चैनल के साथ जुड़े रहें, बहुत सारी वीडियोस और अपलोड होने वाली हैं, मोटिवेशनल हैं, व्लॉग्स हैं, उनको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.